Dear students, in this video we will study the second chapter of First Flight Nelson Mandela Long Walk to Freedom. I request you to subscribe the channel. Nelson Mandela South Africa के लीडर थे और साउथ अफ्रीका में बहुत सालों तक वाइट लोग शासन किए थे, उसी के अगेंस्ट में लड़े थे और इनकी पार्टी जीती थी। उसी के बारे में इसमें है कि ब्लैक और वाइट का जो डिफरेंस था, उसी डिफरेंस के बाद जो ये सक्सेस किए थे और जो इनॉग्रेशन हुआ था उसी के बारे में ये डिस्कस किए हुए थे। Nelson Mandela has become South Africa first black president. वो फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट वहां के बने थे after more than 3 century of white rule. 3 century, centuries 100 years के होते हैं और 3 सेंचुरीज तक वाइट लोग जो है, जो ब्रिटिश लोग थे, जो गोरे लोग थे, वहां पे शासन किए थे, जबकि उनका जगह नहीं था, उनका घर नहीं था, वहां पे ब्लैक लोगों का होम था, लेकिन शासन ये किए थे वाइट लोग वहां पे 3 सेंचुरी था। उसके बाद Nelson Mandela first black president बने। Mister Mandela African National Congress जो उनकी पार्टी थी, ओन 252 आउट ऑफ 400 सीट्स, वो 252, 400 में 252 सीट्स जीती थी in the first democratic election of South Africa history. और वो फर्स्ट इलेक्शन डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुआ था, उसके पहले वाइट लोग अपना शासन चलाते। वो डेट जो है, उस समारोह का जो डेट था वो टेंथ मई 1994। The inauguration ceremony took place in the Union Building amphitheatre. Amphitheatre होता है एक ओपन सराउंडिंग प्लेस होता है जहां बहुत से लोग वहां बैठ सकते हैं और कोई भी इनॉग्रेशन हो सकता है। In Pretoria today, that particular day है, उसी दिन की बात है। Attended by politicians and dignitaries. Dignitaries होते हैं जो दूसरे देश के जो बड़े-बड़े लोग हैं, हेड होते हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर हो, प्रेसिडेंट हो गए या ऑफिशियल, हायर ऑफिशियल रैंक के जो पर्सन हुए, from more than 140 countries around the world. दुनिया से 140 देश के जो डिग्निटरीज थे, जो बड़े लोग थे, वो वहां पे उस समारोह में पहुंचे हुए थे। Never never again will this beautiful land experience the oppression of any of one by another. देखो, ऑपरेशन का मतलब होता है शोषण करना। तो साउथ अफ्रीका में व्हाइट लोग जो थे वो ब्लैक लोगों का शोषण करते थे, उसे दबा के रखते थे, उसके ऊपर शासन करते थे। तो उसी को ये कह रहे हैं कि never never again will this beautiful land, वो जो जमीन है वहाँ जो साउथ अफ्रीका है, अब इस तरह का शोषण जो है एक का दूसरे के द्वारा किया जाएगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा।
Jubilant scenes on the street of Pretoria followed the ceremony with the blacks, whites and coloreds celebrating today. मतलब है कि वहाँ पे जो लोग थे, पीपल जो थे, वो भी सेलिब्रेट कर रहे थे। ब्लैक तो वहाँ के निवासी थे, वाइट लोग शासन करते थे। तो एज you know आप जानते होंगे कि वाइट लोग भारत पे भी शासन किया हमारे कंट्री में, लेकिन हमारे कंट्री में शासन करने के बाद जब हमारा कंट्री आज़ाद हुआ तो ये चले गए थे, लेकिन साउथ अफ्रीका में वो गए नहीं, <clears throat> वो वहीं पे रह गए और वहीं के सिटीजन हो गए। तो ये सारे लोग जो है सेलिब्रेट करें। More than 1 lakh South African men, women, children of all the races sang and danced with joy. Joy. तो वहाँ पे जो लोगों की संख्या थी, इतने लोग जो थे, बच्चे, औरतें, ये सारे ऑल रेसेस, ऑल रेसेस का मतलब होता है कि सारी जाति के लोग, जो ब्लैक थे, वाइट थे, सबके रेस अलग-अलग होते हैं। तो सब रेस के लोग जो थे खुशी से जो है नाच रहे थे, गा रहे थे। टेंथ में डाउन, डाउन मीन्स होता है बिगनिंग ऑफ द डे, सुबह जो शुरू होती है टेंथ में, जिस दिन उनको शपथ लेना था। ब्राइट एंड क्लियर, क्लियर था, ब्राइट था। For the past few days I had been pleasantly besieged, surrounded by the dignitaries. मतलब बहुत से देश के लोग आ रहे थे, शासनाध्यक्ष आ रहे थे, हायर रैंक के लोग आ रहे थे, तो ये उनसे मिलते थे, उनका स्वागत करते थे। Who the world leaders who were coming to pay their respect before the inauguration. तो दुनिया के इतने लीडर जो आ रहे थे, जो उनको सम्मान देने के लिए, रिस्पेक्ट देने के लिए, इस समारोह में अपना सपोर्ट देने के लिए। The inauguration would be the largest gathering ever the international leader on South Africa soil. तो साउथ अफ्रीका के धरती पे ये जो इनॉग्रेशन हो रहा था वो सबसे बड़ा था, क्योंकि 140 कंट्री के आए थे, तो 140 कंट्री बहुत ज़्यादा हो गया, तो इतने देश के लोग जो थे वहाँ प्रेजेंट हुए थे। For decades this had been the seat of white supremacy. वही है कि ब्रिटिश के लोग गए थे और ब्रिटिश के लोग साउथ अफ्रीका को 300 साल पहले हरा दिए थे, उसके बाद से वहां पे अपना शासन करते थे, उसी चीज को कराया, ठीक है। White supremacy and now it was the site of rainbow. पहले तो व्हाइट माने गोरे लोगों का शासन था। Rainbow gathering of different colours, different colour के जो है वो गैदर हुए हैं rainbow and nation for the installation of South Africa first democratic non racial government. Installation का मतलब है कि अब वहां पे नई व्यवस्था, नया सिस्टम शुरू होने वाला है। पहले जो सिस्टम था वो डिक्टेटरशिप था और व्हाइट लोगों का था। अब जो है यहाँ पे ब्लैक लोगों का, नन रेशियल का मतलब है कि कोई काला और कोई गोरा, किसी को कोई विशेषाधिकार नहीं है, स्पेशल राइट किसी का नहीं है, सब बराबर है। और उसके बाद डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुए हैं और उसके बाद जो है डेमोक्रेटिक इलेक्शन में जो जीते हैं इन्हीं के सम्मान में जो है सारे लोग यहाँ पे आए हुए हैं।
On that lovely autumn day, देखिए ऑटम होता है तो साउथ अफ्रीका जो है और साउदर्न हेमिस्फीयर में है, तो इस टाइम में वहाँ पे ऑटम रहता है, ठीक है। तो autumn day I was accompanied by my daughter Zenani, उनकी बेटे बेटी डॉटर का नेम था, वो भी वहाँ पे जो इनॉग्रेशन में जहाँ शपथ लेने जाएंगे वो इनके साथ होगी। ऑन द पोडियम, पोडियम होता है चबूतरा, जो ऊंचा चीज रेज्ड प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पे लोग बड़े-बड़े लीडर भाषण देते हैं या शपथ लेते हैं। वहाँ पे mister de Klerk was the first sworn in as second deputy president, तो ये होंगे second deputy president. Then Thabo Mbeki was sworn in as the first deputy president, ये जो होंगे फर्स्ट डिप्टी प्रेसिडेंट होंगे। तो इनके पहले मिस्टर nelson mandela के पहले दो पर्सन जो है ये शपथ लिए। When it was my turn, ये कह रहे हैं कि जब मेरी बारी आएगी, ये माई जो है, आई जो है nelson mandela के लिए उसने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखा होता है, उसमें आई आई करके नरेटर वही है। I pledged promise to obey and uphold the constitution and to devote myself to the well beings of the republic and its people. तो शपथ लेंगे, ये क्या करेंगे, constitution, uphold the constitution and to devote myself. Well being मतलब होता है अच्छाई भलाई, ये रिपब्लिक के लिए, अपनी कंट्री के लिए और अपने देश के पब्लिक के लिए जो है ये शपथ लेंगे उनके भलाई के लिए। To the assemble guest and the watching world I say, और जो असेंबल मीन्स होता है जो इकट्ठा हुए हैं, तो जो गेस्ट इतने कंट्री से जो गेस्ट आए हैं, वाचिंग वर्ल्ड और पूरी दुनिया जो है देख रही है आई से, उसको क्या ये संबोधन देंगे, क्या कहेंगे, आगे लिखा हुआ है। Today all of us do by our presence here, अब वहां पर बात कर रहे हैं कि ऑल ऑफ अस, सब कोई हम लोग जो है by presence here confer give glory and hope to new born liberty. New born liberty का मतलब है कि इन इस कंट्री को, साउथ अफ्रीका को अभी अभी आज़ादी मिली है और फर्स्ट टाइम कोई जो है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आ रही है, तो न्यू बॉर्न लिबर्टी होगी। Out of experience of an extraordinary human disaster and unexpected by the disaster होता है बहुत बुरा कोई घटना घट जाती है, तो out of experience of an extraordinary human disaster, चूंकि वहां पे वाइट पीपुल जो थे बहुत बुरी तरीके से शासन करते थे उस लैंड पे और उस जगह उनका नहीं था, दूसरे वहां पे काले लोगों का जगह था और साथ ही उसी के लिए करे दैट लास्टेड टू लॉन्ग, जो बहुत दिनों तक चला, must be born a society of which all the humanity will be proud. Lasted बहुत दिन तक, must be born a society, लेकिन एक ऐसे समाज का उत्पन्न होना चाहिए जहां पे ह्यूमैनिटी माने सारे मानव, सारे पीपुल जो हैं प्राउड करे, मतलब सम्मान से जिए।
We who were outlaws, legal rejection होता है, नॉट सो लॉन्ग अगो। ये कह रहे हैं कि वी साउथ अफ्रीका को दुनिया के सभी कंट्री ने रिजेक्ट कर दिया था, उसे कोई संबंध नहीं रखता था, क्योंकि उन लोगों की डिमांड थी कि वाइट लोग वहाँ पे शासन छोड़े और वहाँ पे सबके लिए बराबर कानून बने। तो ये लोग सारी कंट्री दुनिया के उससे बाहर थे, उससे कंटेक्ट नहीं रखे थे। लेकिन जब डेमोक्रेटिक हो गई, अब हो गई, तो सब उसको एक्सेप्ट कर लिया। Have today been given the rare privilege, privilege मतलब स्पेशल राइट, जिसको सारे कंट्री ने छोड़ रखा था, अब जो है उसको जो है स्पेशल कंट्री समझ मिला, to be host to the nation of the world on our world own soil. अब वही कंट्री जहां किसी देश के कोई नहीं जाता था, वहां पे इतने देश उसी सोइल पे जो है पूरे दुनिया के लोग जो हैं वहां गए हैं उसको सम्मान देने के लिए। We thank all of our distinguished international guest, जो बड़े-बड़े जो गेस्ट आए थे उनको ये थैंक कर रहे हैं for having come to take possession with the people of our country. और वो किस लिए थैंक कर रहे हैं कि यहाँ पर आए, इनके कंट्री के लोगों के साथ अपना साथ दिए। Of what it after all a common victory for justice, peace and for human dignity. ये किस लिए आए? कॉमन विक्ट्री, कॉमन मतलब होता है सबका, विक्ट्री हुआ, सबकी विजय हो गई, जस्टिस न्याय के लिए, शांति के लिए और मानव के सम्मान के लिए ये जो विक्ट्री हुई है, विजय हुई है, इसमें जो है सारे लोग आए हैं, उन्हीं को वो थैंक कर रहे थे। We have at last achieved our political emancipation, freedom. इन लोगों को फ्रीडम नहीं था, ब्लैक लोगों को वहां कोई फ्रीडम नहीं था, लेकिन ये कह रहे हैं कि अंततः हम लोग को फ्रीडम मिल गई। We pledge ourselves to liberate all our people from the continuing bondage of poverty. वहां पे गरीबी बहुत थी, जो ब्लैक थे वो बहुत ज़्यादा गरीबी में थे। तो लिबरेट मतलब होता है आज़ाद करना, आज़ाद होना, फ्री होना। बॉन्डेज ऑफ पॉवर्टी मतलब गरीबी के गुलामी से हम लोग आज़ाद हो गए। डिप्रिवेशन, डिप्रिवेशन होता है नॉट हैविंग का मतलब उन लोगों के पास कुछ था ही नहीं। Suffering gender and other discrimination, discrimination का मतलब होता है भेदभाव करना, कलर के अनुसार, रंग के अनुसार, वाइट लोगों को कुछ और अधिकार है, ब्लैक को कुछ और अधिकार है, उसी को ये डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। ये सबों से, इन सभी से, जेंडर के आधार पे, मेल फीमेल के आधार पे, रंग के आधार पे, इन सबों से ये लोग लिबरेट हो गए, मतलब ये लोग अब आजाद हो गए। Never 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 again shall it be this beautiful land will again experience the operation of one by another. Operation का मतलब होता है शोषण करना। अब कभी भी अब कभी भी भविष्य में, फ्यूचर में ये ब्यूटीफुल लैंड अपने कंट्री को कह रहे हैं कि इस तरह का ऑपरेशन, मतलब इस तरह का जो शोषण है, ये कभी एक्सपीरियंस नहीं करेगा, कभी इस कंट्री में नहीं होगा शोषण। The sun shall never set on so glorious a human achievement. और जो है इतना जो है ग्लोरियस मतलब होता है बहुत अच्छा, बहुत सम्माननीय, और ये जो ह्यूमन अचीवमेंट जो इतना अच्छा हुआ है उस पर सन कभी भी सेट नहीं करेगा। Let freedom reign, God bless Africa. Freedom जो है, आज़ादी जो है, अब जो है साउथ अफ्रीका में चारों ओर पूरे साउथ अफ्रीका में शासन करेगा। गॉड ब्लेस अफ्रीका, भगवान जो है, गॉड जो है, इसको आशीर्वाद दे। A few moment later, later we all lifted our eyes in awe as a spectacular array of South Africa's jet. देखिए थोड़ी देर बाद, फ्यू मिनट, थोड़ी देर बाद we all lifted our eye in awe. पहले क्या था कि आर्मी जो थी उससे ब्लैक लोग बहुत डरते थे, लेकिन अभी थोड़ी देर बाद जो है एक जाएगी ऊपर से और सब कोई जो है सम्मान में देखेगा। As a spectacular array of South Africa jets, ये जो जेट है जो पूरे रो में जो है ऊपर से उड़ेंगे। Helicopters and troop carriers rode in the perfect formation over the Union building. Helicopters हैं, जो ट्रूप्स हैं, ये जो है ह्यूमन यूनियन बिल्डिंग के ऊपर से रोड करता हुआ गुजरेंगे। It was not only a display of pin point precision and military force. Display, अब डिस्प्ले मतलब होता है किसी चीज को दिखाना, ये सिर्फ यही नहीं है। पिन पॉइंट प्रिसीजन का मतलब होता है exact cooperation and decision and military force, ये नहीं है, but a demonstration of military loyalty to democracy. यही मिलिट्री फोर्स पहले अगेंस्ट में था इन लोगों के, आज जो है वो मिलिट्री फोर्स जो है demonstration of loyalty to democracy के प्रति लॉयल्टी है, मतलब उसके प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए, सम्मान दिखाने के लिए ये वो जो है ऊपर से ये उड़ेंगे। To a new government that had been freely and fairly elected. वो मिलिट्री जो मार्च करेंगे ऊपर से, जो जेट जाएगा, वो उस नए गवर्नमेंट को सम्मान देने के लिए जो फ्रीली एंड फेयरली, जो पब्लिक के द्वारा जो है बहुत फेयरली तरीके से चुना गया है, उसको ये सम्मान देंगे। Only moment before the highest generals of South Africa Defense Force and police, थोड़ी मोमेंट्स बिफोर, थोड़ी मोमेंट्स मतलब मोमेंट क्षण होता है, द हाईएस्ट जनरल मतलब आर्मी के जो हेड हैं, डिफेंस फोर्स में है, जो पुलिस है, देयर चेस्ट बी डेक्ड Decorated with ribbons and medals, तो जो आर्मी पर्सनल्स होते हैं वो जो होते हैं उनके जो चेस्ट पे होते हैं बहुत से मेडल लगे रहते हैं, उसी को कह रहे हैं। With ribbons and medals from days gone by saluted me and placed pledged their loyalty. वही पर्सन कभी इनको अरेस्ट करके जेल में रखते थे, आज जो है डेज गॉन बाय वो दिन समाप्त हो गया। सैल्यूटेड मी, वो इनको सैल्यूट करेंगे और अपनी लॉयलिटी को प्रेजेंट करेंगे डेमोक्रेसी के प्रति। I was not unmindful of the fact that so many years before they would not have saluted but arrested me. ये कहें कि मैं उतना ध्यान नहीं दूंगा, इस चीज को इग्नोर करूंगा, इस बात को भूल जाऊंगा, क्योंकि दे वुड हैव नॉट, कभी पहले, आज के पहले वो इनको सैल्यूट नहीं करते थे, बल्कि क्या करते थे, बट क्या करते थे, इनको अरेस्ट किए थे। Finally a chevron of Impala jets left a smoke trail of the black, red, green, blue and gold of the new South African flag. और जो है जेट प्लेन जो जाएगी वो डिफरेंट डिफरेंट कलर को जो है छोड़ती हुई जाएगी। South Africa flag, South Africa की जो फ्लैग होती है उसी की तरह का एक साइन बनाते हुए उड़ेगी। The day was symbolised to be a symbol. आज दिन जो है वो दिन बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपको एक बात बता दें कि ये स्टोरी नहीं है, ये फैक्ट्स है, तो इसको पढ़ने में थोड़ा सा उतना इंटरेस्टिंग नहीं होता है जितना कि फैक्ट्स होता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। वो जो दिन था वो एक सिंबल था, एक विशेष दिन था। For me by the playing of our two national anthems. Anthems होता है तो आज जो है दो नेशनल एंथम गाए जाएंगे। जनरली सारे कंट्री में, मैक्सिमम कंट्री में एक ही नेशनल एंथम होते हैं, लेकिन इस कंट्री में दो है। रीजन है कि यहाँ ब्लैक और व्हाइट है और दोनों का अलग अलग है, तो थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो गया, तो इन, इन लोगों ने दो जो है सिलेक्ट कर लिया। The vision of whites singing Nkosi Sikelel Africa and black, तो ये वाइट लोगों का जो है ये है, वाइट लोगों का है। And blacks singing Die Stem, और ब्लैक का नेशनल एंथम है Die Stem. The old anthem of republic, और ये पुराना था, इन्हीं लोगों को, इसी को इन दोनों ने सेलेक्ट किया। Although the day neither group knew the lyrics of anthem anthem and one despised. देखिए था क्या कि ये जो सॉन्ग है, ये जो है, इसको दोनों जो है एक दूसरे के जो है ब्लैक और व्हाइट एक दूसरे को बहुत डिसलाइक करते थे, लेकिन करें they would soon know the world by heart. लेकिन अब क्या होगा कि ये दोनों जो है, ये दोनों जो है ये पूरे के पूरे नेशनल एंथम को लर्न कर लेंगे।
On the day of the inauguration I was overwhelmed. Overwhelmed का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग इमोशन, मतलब इनॉग्रेशन के दिन ये बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए क्योंकि ये 30 साल जेल में रहे थे, पूरे वर्ल्ड में आंदोलन हुआ था, बहुत हल्ला हुआ, उसके बाद आज़ादी मिली, उसके बाद जेल से इनको छोड़ा गया था, तो और वो है प्रेसिडेंट बने थे, आज जो है प्रेसिडेंट का शपथ ले रहे हैं, तो बहुत इमोशनल हो गए हैं। With a sense of history, history को याद कर रहे हैं। In the first decade of twenty century, a few years after the bitter Anglo Boer war, यही एंग्लो बोअर वार था जिसमें साउथ अफ्रीका को वाइट ब्रिटेन ने हराया था और वहां पे शासन करना शुरू किया था। बिफोर my own birth, मतलब इनके जन्म के पहले, the white skinned peoples of South Africa patch up their difference. ये पीपल में एस लगा हुआ है और जनरली पीपल में एस आप नहीं देखते, लेकिन पीपल में एस लगता है जब पार्टिकुलर एरिया के पार्टिकुलर ट्राइब या पार्टिकुलर ग्रुप ऑफ पीपल को बोलते हैं और उसको काउंटेबल नाउन की तरह यूज करते हैं, लेकिन जनरली ये पीपल प्लूरल होता है इसलिए इसमें एस नहीं लगता है। तो वाइट स्किन पीपल जो गोरे लोग थे, पैचअप देयर डिफरेंस, उन लोगों ने वहां पे क्या किया, एक अलग तरह की व्यवस्था शुरू कर दी। किसी पैचअप वर्ड इसलिए लिखा कि किसी तरह से वो व्यवस्था शुरू कर दी ब्लैक एंड व्हाइट का। Erected a system of racial domination, racial वही होता है ब्लैक एंड व्हाइट का। तो उन लोगों ने एक अलग सिस्टम बनाया जो था व्हाइट के लिए अलग था और ब्लैक के लिए, against the dark skinned peoples of their own land. ये जमीन वो जगह इन्हीं लोगों की थी, लेकिन उन लोगों ने सिस्टम उन्हीं लोगों के अगेंस्ट बनाया जो जिनका वो लैंड था। The structure they created form the basis of one of the harshest most inhuman society the world has ever. जिस तरह का उन लोगों ने स्ट्रक्चर बनाया, जिस तरह का उन लोगों ने सिचुएशन बनाया था, ये बहुत ज़्यादा क्रूएल था और सबसे ज़्यादा मोस्ट इनह्यूमन माने जो है मानवता का अगेंस्ट जो होता है, इनह्यूमैनिटी जो होती है, क्रूएल्टी जो होती है, दुनिया में कहीं भी होगा उससे ज़्यादा ये था। Now in the last decade of the twenty century, my own eight decade as a man, जो है लास्ट ट्वेंटी सेंचुरी का अंत हो रहा है, एट डिकेड मतलब उस समय जब शपथ लिए थे तो सेवेंटी सिक्स ईयर्स के थे। That system had been overturned forever, लेकिन ये सिस्टम हमेशा के लिए बदल दिया गया। And replaced by one that recognise the right and freedom of all peoples, और इस सिस्टम के जगह ऐसे सिस्टम को लाया गया जिसने जो है फ्रीडम और राइट, अधिकार होते हैं, आज़ादी सभी पीपुल के लिए बनी, regardless of their colour of their skin. Skin ये मतलब है कि रिगार्डलेस करने का मतलब है कि स्किन के अनुसार, मतलब व्हाइट और ब्लैक के अनुसार कोई कानून नहीं बनाया गया, सबको फ्री कर दिया गया और सबको बराबर राइट दे दिया गया।
Today that day had come about through the unimaginable sacrifice of thousands of my people. आज वो दिन तो आ गया, लेकिन बहुत से लोगों को सेक्रीफाइस करना पड़ा, बहुत से लोगों को, लीडर को साउथ अफ्रीका में फांसी की सजा दे दी गई। People whose suffering and courage can never be counted और रिपेड, जिसके हिम्मत, जिसके कष्ट को न तो समझा जा सकता है, न काउंट किया जा सकता है, न रिपेड किया जा सकता है, जो इतने सफरिंग के बाद, लोगों के सफरिंग के बाद साउथ अफ्रीका में आज़ादी ली थी। I felt that day I have on so many other days that I was simply the sum of all those African patriots who had gone before me. I felt that day, उस दिन ये महसूस किए थे, as I have on so many other day, और पहले भी कई बार जो है ये ऐसा महसूस कर रहा, I was simply the sum of all those African patriots, जो देशभक्त थे, जो बहुत पहले जा चुके थे देश के लिए, समझ गया, simply the sum of those, मतलब उन्हीं का मैं अंश हूं। That long and noble line ended and now began again with me, जिसका नोबल लाइन एंड हो गया, मतलब कि जो छोड़ सके, दुनिया छोड़ के चल गए, लेकिन बिगेन अगर, लेकिन मेरे साथ फिर वो चीज शुरू हो। I was pained that I was not able to thank them. ये कह रहे हैं कि पेन मतलब दुख, ये बहुत दुख महसूस कर रहे हैं कि ये उन लोगों को थैंक करने के एबल नहीं है, मतलब उनको थैंक नहीं कर सकता। And that they were not able to see what their sacrifice has wrought. उन लोगों ने बहुत मेहनत किया, अपने जीवन को त्याग दिया, सेक्रीफाइस किया, फांसी पे लटक गए, बहुत सफर किए। वो आज देखने के लिए नहीं है कि क्या उनका जो इतना बड़ा सेक्रीफाइस बलिदान हुआ, आखिर उसका रिजल्ट क्या हुआ। एक बात याद रखिए, रॉट जो वर्ड है ये वी टू है और इसका वी वन नहीं होता है। इसका वी वन एक माना गया है, वर्क किया गया है, तो ऐसे वर्ड रेयर ही मिलते हैं। इसका वी वन को वर्क वी वन माना गया है, लेकिन ये सीधे वी टू में यूज होता है। और आपको पता है कि ये दो पार्ट में बनाया गया है, एक फर्स्ट पार्ट और एक सेकेंड पार्ट है। तो ये फर्स्ट पार्ट अब समाप्त होता है, अब सेकेंड पार्ट में आप नेक्स्ट जो है देख लीजिए।